Hello, good evening friends. How are you? So welcome you all in my YouTube channel and today I'm going to share five weddings have. तो बाय थंबनेल आप सब समझ गए होंगे कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। एक्चुअली इस वीडियो में मैं ये बताने जा रही हूँ कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें किसी शादी को अटेंड करने के लिए हमारे पास होनी ही चाहिए और जो हमारे लुक को कंप्लीट करती हैं। तो सब फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं जो हमारा मेन आउटफिट होता है वो है साड़ी। और जो ये साड़ी की पिक्स मैंने लगाई हुई हैं तो इस टाइप की साड़ियाँ हमारे पास होनी चाहिए। और कुछ पिक्स मैंने लहंगे की भी ऐड की हुई हैं। अगर आप साड़ी को ना पहनना चाहें तो आप लहंगा भी पहन सकते हैं। और अब बात करते हैं क्लचेस की कि किस टाइप के और किस कलर के क्लचेस हमारे पास होने चाहिए। तो ये जो कलर, कई कलर्स के मैंने इसमें क्लचेस लगाए हुए हैं, ये क्लचेस हमारे किसी भी साड़ी और किसी भी कलर के साथ जा सकते हैं। तो ये क्लचेस भी हमारे पास होने चाहिए। This we must have. And अगर हम सर्दियों की शादी अटेंड कर रहे हैं तो ये जो सनील का दुपट्टा या शॉल जिसको बोलते हैं ये भी होना चाहिए। एंड अब हम बात करते हैं cocktailrings की। तो cocktailrings भी हमारे पास होनी चाहिए। हम बहुत सारी रिंग्स अपने नहीं पहनना चाह रहे हैं तो बहुत सारी रिंग्स को अवॉइड करके हम एक cocktailring को पहनकर अपने लुक को कंप्लीट कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी लगती है। एंड इसके बाद में हम बात करेंगे नेक पीस की। तो अगर हमारे पास में कोई डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नेक पीस नहीं है तो हम कोई कुंदन का कॉमन कलर का नेक पीस लेकर उसको रख सकते हैं। एंड now अब हम बात करते हैं ब्लाउजेस की कि किस अगर मान लो हमारे पास हर साड़ी का ब्लाउज़ सिला हुआ नहीं है तो हमें कुछ ऐसे कॉमन कलर्स के ब्लाउज़ हमें अपने पास रखने चाहिए जिसमें red, green and golden, black इस टाइप के ब्लाउजेस भी होने चाहिए। एंड अब हम बात करते हैं bangles की। तो bangles में जो कॉमन कलर है वो है रेड, गोल्डन एंड वाइट। जो कुंदन की bangles वगैरह होती हैं वो bangles भी हमारे पास होनी चाहिए। एंड लास्ट में हम बात करेंगे जो हम गजरा वगैरह ऐड कर, गजरे से क्या होता है कि हमारा लुक बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है और ये हमारे लुक को बढ़ा देता है, इन्हेंस कर देता है। सो गजरा भी हमारे पास होना चाहिए। एंड now हम बात करते हैं कि हमारे पास में ये जो सैंडल्स किस टाइप के होने चाहिए, गोल्डन कलर के होने चाहिए। सो सैंडल्स गोल्डन कलर की या फिर ब्लैक कलर के ये होने चाहिए। बताना फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा। Thank you, bye bye.